जय हिंद जय भारत दोस्तों, आज के इस video में आपका भाई जो बताने वाला है ये आप इजीली यहाँ पर देख सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा पृथक्करण और इसके बाद बताऊंगा हस्तचयन विधि और इसके बाद थ्रेसिंग विधि और निष्पावन विधि और चालन विधि और साथ ही अवसादन विधि। तो दोस्तों मैं आपको सबसे पहले इस video में ये क्लियर करना चाहता हूँ, अगर इस video में मेरी दी हुई जानकारी अगर आपको समझ ना आती है तो आप video के नीचे कुछ भी लिख देना, ठीक है। और हाँ गाइस, समझना और ना समझना सिर्फ आपके ऊपर निर्भर करता है, ठीक है। तो चलिए अब हम समझाते हैं कि आखिर सबसे पहले हमारा टॉपिक है क्या। तो आप यहाँ पर इजीली समझ पाएंगे जो कि लिखा हुआ है पृथक्करण। तो पृथक्करण का परिभाषा जो है ना आप इजीली यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है कि चुनने, छानने और छांटने तथा अलग करने की क्रिया, यानी अलग करने की प्रक्रिया को ही हम क्या कहते हैं, पृथक्करण, यानी इंग्लिश में बात करें तो separation. तो गाइस यहाँ पर आपको पृथक्करण समझ आई कि नहीं आई? कहने का मतलब ये है कि जैसे आपने चावल देखा ही होगा तो चावल से कंकड़ निकालना, जी हाँ गाइस, चावल से कंकड़ निकालना और हमारा जो चाय होता है और चाय से चाय पत्ती निकालना, और साथ ही बात करें तो चावल से भूसे निकालना और आटा से चोकर निकालना, आप ये क्या है, यही तो है आपका पृथक्करण। यानी अगर इजीली समझा जाए तो पृथक्करण का जो हमारा मतलब आता है अलग करने की विधि, यानी किसी भी चीज़ में से किसी भी चीज़ को अलग करना, वही आपका कहलाता है पृथक्करण। तो क्या आपको पृथक्करण समझ आई कि नहीं आई? आई हो तो चलिए आगे बढ़ते हैं कि आखिर आगे अब सीखने क्या वाले हैं, ठीक है। तो पृथक्करण आपको इतना बस याद रखना है कि किसी भी चीज़ में से किसी भी चीज़ को निकाल देना आपको, यानी अलग करने की विधि आपको क्या कहलाती है, पृथक्करण कहलाती है। ओके, तो चलो यार आप समझते हैं आगे की बातें। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है पृथक्करण की विधियाँ। आपने अभी भी ऊपर देखा क्या कि हमने आपको कहा कि मैं आपको सबसे पहले बताऊंगा पृथक्करण और इसके बाद बताऊंगा हस्तचयन विधि। तो हस्तचयन विधि क्या है, तो ये पृथक्करण यानी अलग करने की विधि है। आप यहाँ पर जो जो यहाँ पर देखें, जैसा कि आप देखें हस्तचयन विधि और इसके बाद देखें थ्रेशिंग विधि, ये सब क्या है, ये सब अलग करने की विधि है, ठीक है। तो चलिए अब हम इसको समझते हैं बारी बारी से। ओके, तो सबसे पहले हम समझते हैं हस्तचयन विधि, ठीक है। तो हस्तचयन विधि आखिर है क्या, तो देखिए आप ना यहाँ पर आप देखिए आपका जो लिखा हुआ है परिभाषा आप इजीली समझ पाएंगे। लिखा हुआ है कि हाथों द्वारा, जी हाँ साथी, आपका जो हाथ है ना उसके ही द्वारा, तो हाथों द्वारा भूसे, कंकड़, डंठल यानी कह सकते हैं डंडी और मिट्टी कचरा को हटाना, गाइज वही तो आपको कहलाता है हस्तचयन विधि। यानी आप सिंपल सी बात को समझें तो हाथों द्वारा कंकड़, डंठल, मिट्टी और भूसे को निकालना गाइज वही आपको कहलाता है हस्तचयन विधि। और इसमें काफ़ी समय लग जाता है, आप देख सकते हैं मैंने लिख रखा है कि इसमें बहुत समय लग जाता है, ठीक है। तो हाथों द्वारा जैसे आपने चावल देखा ही होगा जी गाइज, आपके घरों में माता देखी जब देखिए जब खाना बनाते हैं तो उसमें हाथों द्वारा कुछ कंकड़ को निकालती है चावल में में से, ठीक है। तो वो आपको क्या है, वो हस्त चयन विधि है अलग करने की। ओके, तो आपको ये समझ आई कि नहीं आई? तो चलिए अब समझते हैं आगे की बातें। अगला जो हमारा बात आता है वह है थ्रेसिंग विधि, ठीक है। तो गाइस थ्रेसिंग विधि क्या है, तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने लिख के रखा है, इजीली आप समझ पाएंगे। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है कि भूसे, कंकड़, डंठल, मिट्टी को अनाजों में से मशीनों द्वारा, जी गाइस मशीनों द्वारा, या आपको यहाँ पर मेन टॉपिक क्या है, मशीन। तो मशीनों द्वारा अलग करने की क्रिया यानी अलग करने की प्रक्रिया ही कहलाती है आपको थ्रेसिंग विधि। गाइस यहाँ पर यह बात आपको ख्याल रखनी है कि हमारा जो मशीन होता है ना, मशीनों द्वारा जो हमारे अनाज में जैसे कि भूसे, कंकड़, डंठल, मिट्टी ये सब होते हैं, तो इन सब को मशीनों द्वारा अलग करने की क्रिया यानी हटाने की क्रिया ही गाइस कहलाती है थ्रेसिंग विधि, ठीक है। तो आपको बस यहाँ पर यह बात ख्याल रखनी है कि मशीन द्वारा हम किसी भी चीज़ में से गंदे पदार्थ को अगर बाहर निकाल देते हैं, हटा देते हैं, तो वो आपको कहलाता है थ्रेसिंग विधि। ओके, तो यह भी बात बहुत ही आसानी से आप समझ गए होंगे। चलिए तो अब हम समझते हैं अगला बात। तो अगला बात हमारा आता है निष्पावन विधि, यानी अगर इजीली समझे तो ओसाना विधि भी हम कहते हैं, ठीक है। तो अब यह क्या है, तो आप यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है कि धान के भूसे, जी हाँ साथ ही धान आप समझ रहे हैं ना, तो धान के भूसे, गेहूं के भूसे, मसूर के भूसे और चना के भूसे तथा अन्य चीज़ के कचड़े को वायु के द्वारा, वायु आप समझ रहे हैं हवा पवन जिसको हम कहते हैं, तो वायु के द्वारा अलग करने की क्रिया ही गाइस कहलाती है निष्पावन विधि, यानी इजीली कहे तो ओसाना कहते हैं। आपने देखा ही होगा गांव देहात में अगर आप हैं तो इजीली समझ पाएंगे कि जैसे गरीब लोग करते क्या है कि हमारे एक सूप, वो जानते हैं सूप, एक अच्छा सा गमला सूप लेकर के और उसमें धान लेकर के और उनको जब वो धान अच्छा से जब कुटा जाता है मशीनों में तो क्या किया जाता है कि उसे उनके जो भूसे होते हैं ना हवा के द्वारा अलग किया जाता है, यानी उसमें अगर पंखा भी लगाकर हम ओसाएँ तो आपको क्या है वो वो आपको निष्पावन विधि है। तो बस आपको ये ख्याल रखनी है कि धान के भूसे, गेहूं के भूसे, मसूर के भूसे, यानी किसी भी चीज़ का कचरा हो, अगर हमारी माताएं या हमारी कोई भी चीज व्यक्ति अगर आपको हवा के सहायता से किसी भी चीज़ में से गंदे पदार्थ को अलग निकालते हैं तो वही निकालने की विधि आपको कहलाती है ओसाना विधि। ओके, तो यहाँ पर आप समझ पाएंगे मैंने लिख के रखा है कि धान के भूसे, गेहूं के भूसे और मसूर के भूसे, चना के भूसे इत्यादि में से कचरे, कंकड़ इत्यादि निकालना हवा के सहायता से गाइस आपको कहलाता है क्या? निष्पावन विधि, यानी कह सकते osana Vidhi. तो मैं आशा करता हूँ ये भी बात बहुत ही आसानी से आप समझ गए होंगे। ओके, तो चलिए अब समझते हैं अगला बात। तो अगला जो हमारा बात आता है, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर लिखा क्या हुआ है। तो यहाँ पर अगला जो बात है आप देखेंगे तो लिखा हुआ है कि आप इजीली समझ पाएंगे। देखिए तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि आटा से चोकर, जी हाँ गाइस आटा समझ रहे हैं ना, तो आटा से चोकर और चावल में से छोटे चावल, जैसे चावल में से छोटे चावल अगर बोलचाल की भाषा में समझे तो खुद ही कहते हैं, आप किसी से पूछिएगा। और इसके बाद आप समझ सकते हैं बड़े कंकड़ में से छोटे कंकड़, जैसे आपने कभी अथी जो मकान जब भवन उठती है तो क्या आपने बालू जानते हैं, क्या आप बालू जानते हैं? तो बालू में से बड़े कंकड़ जो होते हैं उनको निकाल दिया जाता है चलनी के सहायता से। तो इसमें बात आती है कि चलनी के द्वारा, जी हाँ गाइस, चलनी के द्वारा आपको किसी भी चीज़ में से किसी भी चीज़ को अलग करना यानी हटाना गाइस कहलाता है आपको चालन विधि। तो आप यहाँ पर इजीली समझ पाएंगे, मैंने लिख भी रखा है कि आटा से चोकर निकालना और चावल में से छोटे चावल को भी निकालना या बड़े कंकड़ में से छोटे कंकड़ को चलनी के सहायता से। जी हाँ गाइस, चलनी एक प्रकार की छोटी सी कटोरी की तरह होती है, या आप बड़ा भी ले सकते हैं, आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप किस चीज़ को चलना चाहते हैं। तो गाइस यहाँ पर चलनी के सहायता से किसी भी चीज़ में से किसी भी चीज़ को यहाँ पर हटाना, यानी ठोस वाले चीज़ को, द्रव नहीं, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर आप समझ सकते हैं चलनी चालन विधि किसको कहते हैं, ठीक है। तो आप इजीली यहाँ पर समझ पाएंगे। तो यहाँ पर यह परिभाषा है, अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो यार जल्दी से इसको रोकिए और लिखने का प्रयास कीजिए। क्या आपको बात यहाँ पर समझ आई? तो बस आपको यहाँ पर ये बात ख्याल रखनी है कि चलनी के द्वारा आपको ठोस पदार्थों के मिश्रण को अलग करने की क्रिया आपको कहलाती है क्या? चालन विधि। ओके, तो चलिए अब समझते हैं आगे की बातें। तो गाइस अगला जो हमारा बात आता है अवसादन। अवसादन विधि आखिर है क्या? तो गाइस आपको जो मैं समझा रहा हूँ ना, आप यहाँ पर इजीली समझिएगा। क्या आपने दाल देखा है? जी हाँ, दाल में जब माताएं जब खाना बनाती हैं तो उन्हें एक बार या दो बार धोते हैं, धोते हैं तो धान हो गया, सॉरी यहाँ पर दाल हो गया, चावल हो गया, आप वैसे समझ सकते हैं, चना की दाल, ये सब आप समझ रहे हैं। तो ये सबको जैसे ही हमारे घर वाले जैसे ही धोते हैं तो होता क्या है कि उसके जो गंदे पदार्थ जब धोते हैं तो उनके जो गंदे पदार्थ होते हैं वे बाहर पानी के ऊपर तैरने लगते हैं, लेकिन जो गरहू यानी भारी कण जो होते हैं वे हमारे जो बर्तन होते हैं उसके नीचे बैठ जाते हैं। तो उसके नीचे बैठ जाते हैं तो गाइस वही आपको कहलाता है क्या?
अवसादन विधि। आप यहाँ पर इजीली परिभाषा में भी देख सकते हैं कि मैंने लिख क्या रखा है, आप यहाँ पर समझिए। यहाँ पर मैंने लिख रखा है कि बर्तन की तली में, जो हमारा बर्तन होता है, बर्तन के नीचे बैठ जाते हैं, बर्तन की तली में पदार्थों के भारी कण। जी हाँ गाइज, जैसे आप चावल को धोते हैं तो चावल धोते हैं तो चावल धोते हैं तो उसके गंदे पदार्थ तो पानी के ऊपर से बह जाएंगे, बट यहाँ पर जो चावल है क्या है, भारी कण है, तो वे आपको बर्तन की तली में उसके सतह पर बैठ जाएंगे, तो वही बैठ जाना ही कहलाता है आपको अवसादन विधि। तो यह आपको बहुत ही आसानी से यहाँ पर बात समझ आ गई होगी। तो यहाँ पर यह परिभाषा आप लिखना चाहते हैं तो लिख लीजिए कि बर्तन के तली में पदार्थों के भारी कण का बैठ जाना आपको कहलाता है अवसादन, ओके विधि, ठीक है, अवसादन विधि यहाँ पर कहलाता है। तो गाइज क्या आपको बात ये समझ आई, आई कि नहीं आई? और हाँ गाइज, मेरी दी हुई जानकारी से अगर आप कुछ भी सीखते हैं तो आप एक प्यारा सा सब्सक्राइब कर देना। और चलिए मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, बने रहें, जुड़े रहें और कोई दिक्कत हो तो नीचे ज़रूर लिखें।